सानी की बीच आंधर प्रदेश में श्री काकुलम के सुन्ना पली सी हारबर में एक सोने के रंग का रध पाया गया है। बताया जा रहा है कि मंगलवार शाम को यहां सोने के रंग की परचड़ा एक खूब सूरत रध बहते हुए आ गया। यह रध म्यानमार, मलेशिया और थाइलेंड से बहकर यहां पहुँचने की बात कही जा रही है। हाला कि संता भुम्मली के तहसीलदार जे चलमया ने कहा कि यह किसी दूसरे देश से नहीं आया होगा। उन्होंने कहा कि रध का इस्तमाल भारती तट पर कहीं किसी फिल्म की शूटिंग के लिए किया गया होगा। लेकिन उच जुआर की गतिविधी ने इसे श्री काकुलम तट पर ले आया। वहीं नौपाड़ा के SI ने कहा कि हो सकता है कि यह किसी दूसरे देश से आया हो। हमने इंटेलिजेंस और उच अधिकारियों को सूचित कर दिया है। तो यह तस्वीरे उस रत की आपको बता रहे हैं जहां पर समुद्र में यह रत बहकर आ गया। और अब यह वीडियो सोचल मीडिया पर जम कर वाइरल हो रहा है। श्री काकुलम आंद्र प्रदेश की यह खबर है। और इस वक्त यह बता है।